हेलो, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खुश होंगे और मज़े में होंगे। मैं शाहीन, मैं भी अच्छे से हूँ। तो चले आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। तो आज मैं यहाँ Bhubneswar का सबसे ओल्डेस्ट एक्सपो मतलब मेला में आई हुई हूँ। इसका नाम है Adivasi Mela. ये मेला 1951 से स्टार्ट हुआ। पहले ये कटक में लगता था, फिर बाद में कटक से शिफ्ट होकर Bhubneswar में लगा। ये Adivasi Mela लगाने का मेन ऑब्जेक्टिव है आदिवासी लोगों का, यहाँ का जो ट्राइब्स हैं उन लोगों का promotion and the celebration of tradition and the handicraft of the tribes of Orissa. ये ट्राइब्स अपने यहाँ का सामान लाते हैं और यहाँ बेचते हैं और इवनिंग में कल्चरल प्रोग्राम होता है, ट्राइबल्स का डांस होता है, ब्ला ब्ला ब्ला। अच्छा हाँ, इसका और एक मेन मोटिव, मेजर मोटिव ये भी है कि उड़ीसा के ट्राइब्स को मेजर टूरिस्ट अट्रैक्शन बनाना। तो देखिए ये यहाँ पे ट्राइबल्स हैं जो कि अपना पूरा ट्रेडिशनल ड्रेस में रहे होते हैं और ये अपना यहाँ पे सारा सामान लाते हैं और यहाँ पे लाके सेल करते हैं। और ये जो देख रहे हैं ना ब्लैक ब्लैक, इससे इन्होंने ये सारा सामान बनाया है और ये सारा चीज़ इन लोग बनाते हैं और यहाँ पे आके सेल करते हैं। ये खुद अपने हाथों से बनाते हैं। और यहाँ पे ये ये भी कुछ बना रहे हैं और ये किस चीज़ का बना रहे हैं मुझे भी कोई आइडिया नहीं है, पर मैं आपको दिखाती हूँ कि ये क्या बना रही है। ये छोटा-छोटा इयररिंग्स और भगवान की मूर्ति और ये सबसे बहुत ही मेहनत से करते हैं। सारा चीज़ इन लोग का हाथ का होता है और सब चीज़ वो खुद से बनाते हैं और यहाँ ला के सेल करते हैं। देखिए इतने प्यारे प्यारे इयररिंग्स भी हैं। बहुत सारे सामान ये खुद से लाते हैं और अपना यहीं पे बैठ के बनाते भी रहते हैं और सेल भी करते रहते हैं। देखिए इसी चीज़ से ये क्या है मुझे भी कोई आइडिया नहीं है। और इन लोग एक्चुअली थोड़ा लैंग्वेज प्रॉब्लम भी है तो इन लोग लैंग्वेज समझ भी नहीं पाते, इसलिए मैं पूछ भी नहीं पाती हूँ कि क्या। यहाँ ये भी कुछ हैंडीक्राफ्ट्स का कुछ बनाने की तैयारी कर रहा है। देखिए ये सारा सामान लेके अभी बैठी है और अभी कुछ देर के बाद ये कुछ बनाएगी। और यहाँ पे ये है कपड़ा बुनने का मशीन, जो कि लगता है फर्स्ट आवर में इन लोग बुन के फिर छोड़ दिए, फिर बाद में बुनेंगे। तो ये सब है जो कि आपको शायद ही कहीं देखने को मिलेगा। और यहाँ देखें, यहाँ पे कुछ लड़कियाँ लाह की चूड़ियाँ बना रही है। लाही बोलते हैं ना इसे, हम लोग तो इसे लाही बोलते हैं। तो ये इन लोग अभी बनाने का प्रिपरेशन स्टार्ट कर रही है। यहाँ पे लोग आते हैं और अपने मन के पसंद की कलर और डिज़ाइन बोलते हैं और यहाँ पे बैठे-बैठे इन लोग यहीं पे रेडी करके तुरंत दे देती है। तो अभी इन लोग स्टार्ट ही कर रही है जस्ट, फिर अभी थोड़ी थोड़ी देर में लोग आते जाएंगे और ये आप कलर पूछेंगी और डिज़ाइन पूछेंगी। देखिए कितने ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल है, मैंने भी लिया। तो ये जैसे जैसे लोग बोलते जाते हैं वैसे वैसे डिज़ाइन और कलर सामने से बना के देती जाएंगी।
यहाँ देखिए ये मैडम डेकोर आइटम बना रही है। देखिए कितने खूबसूरत और कितने इनोवेटिव और कितने ब्यूटीफुल हैं, है ना। तो मैं आपको पास से दिखाती हूँ ये किस तरह से एक नॉर्मल सेफ्टी पिन से लेकर ये पूरा डेकोर आइटम बना रही है। इसको किस तरह से वो एक एक लकड़ी है कि बाँस है जो भी है उसको ऐसे ऐसे करके इसका पूरा बना रही हैं और यहाँ पे सेल भी कर रही हैं। इन लोग इसी तरह इन लोग बैठ के दिन भर बनाती रहती हैं और ग्राहक आते हैं और उसको सेल करती जाती हैं। देखिए कितना खूबसूरत और इनोवेटिव और ब्यूटीफुल लग रहा है ना, ये एकदम अलग हटके। तो ये बहुत खूबसूरत डेकोरेटिव आइटम्स है। यहाँ पे भी घरों में लगाने के लिए डेकोरेटिव आइटम है जो कि घर के ही है, घर से बना के इन लोग लाई है। बैग्स है, डेकोरेटिव आइटम्स है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ के चीज़ हैं। तो अगर आपको अच्छा लगता है तो आप यहाँ से ले सकते हैं। ये अब बहुत कम मिलता है, ये सब चीज़ सिर्फ इसी मेला में मिलता है। और ये देखिए कांसा और पीतल के कुछ आइडल्स हैं और कुछ फ़ोटो फ्रेम करके रखे हुए हैं। कितने ब्यूटीफुल डेकोरेटिव्स आइटम है। और ये कुछ रस्सी का है सामान। और ये जो मैं ब्लैक कलर का आपको पहले दिखाई थी ना कुछ था, उसी से इन लोग तराश तराश के ये सारी चीज़ें को बनाए हुए हैं। ये भी डेकोरेटिव्स आइटम है। तो कितने खूबसूरत और कितने ब्यूटीफुल और इनोवेटिव चीज़ है। ये आपको कहीं नहीं मिलेगा, बस इसी मेला में मिलता है ये सारी चीज़, क्योंकि ये सब लोग खुद से हाथ से बनाते हैं। और ये यहाँ पे मिट्टी के बर्तन हैं जो कि कुछ घड़ा है, कुछ कप है, कुछ आइडल्स है, कुछ पूजा का चीज़ है। तो ये भी बड़ा अच्छा चीज़ है, तो आप आके यहाँ पे ले सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट टाइप के चीज़ है। ये चाय पीने के लिए कुल्हड़ टाइप से है। और यहाँ पापड़ है और अचार है, ये डिफरेंट टाइप्स के पापड़ है, अचार है, बड़ी है, बहुत सारी चीज़ हैं जो खाने पीने के लिए भी है। और ये मिर्चा है, हरी रेड चिली पाउडर है, पाउडर नहीं क्रश्ड है सर। और ये देखिए ये ब्यूटीफुल चूड़ी जो आगे मैं बना रही थी उसको यहाँ पे भी कुछ लेडीज़ सेल कर रही हैं। लाह की चूड़ी है, ये पहले ही बना के रखी हुई है तो वो सब सेल कर रही हैं। कितने ब्यूटीफुल्स हैं, है ना। इस मेला का यहाँ के लोगों को बहुत इंतज़ार रहता है। इस मेला से हम लोग पूरे साल का सामान लेके जाते हैं। मतलब इस मेला में बहुत सारे ड्राई मसाले भी मिलते हैं जो कि पूरे ईयर का हम लोग एक साथ ले लेते हैं और पूरा ईयर आराम से चलता है। फिर नेक्स्ट ईयर लगता है तो फिर नेक्स्ट ईयर का उस साल का पूरा ले लेते हैं। इसकी क्वालिटी भी एकदम ओरिजिनल होती है, कोई मिलावट नहीं, कुछ नहीं। मैं अभी इस साइड में दो साइड है कि ये तो डेकोर्स का है सारा चीज़, और दूसरे साइड का मैं दूसरे दिन कवर करूँगी क्योंकि बहुत बड़ा मेला है ये। तो इस साइड में सारा डेकोर्स का ही चीज़ है और दूसरे साइड में ड्राई मसाला है, बड़ी है, पापड़ है, अचार है, बहुत सारे आइटम। और एक साइड में पूरा यही सारे चीज़ हैंडीक्राफ्ट्स के सारे चीज़ मिलेंगे और दूसरे साइड में खाने पीने के चीज़, डिफरेंट टाइप्स ऑफ दाल वगैरह सारे चीज़ रहते हैं। तो ये देखिए, ये मिट्टी के सारे बर्तन हैं, ये फ़ोटो फ्रेम है, ये सारे चीज़ इन लोग खुद हाथ से बनाते हैं। आप चाहो तो फ्रेम करवाओ या फिर चाहो तो ऐसे ही लेके जाओ। तो इसी तरह छोटे छोटे सौ के लगभग स्टॉल होंगे। कोविड से पहले ये जनवरी में लगता था, पर अभी इधर अप्रैल में लगा है और इससे और कहीं बड़ा लगता था और बहुत सारा चीज़ था देखने के लिए। अभी तो थोड़े स्मॉल स्केल पे लगता है कोविड रूट को फॉलो करते हुए। तो ये मेला जो है Exhibition Ground में यूनिट वन में लगता है। मैं बाकी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी कि कहाँ पे किस तरह से लगता है। और इसमें और सारी फैसिलिटीज़ भी होती हैं, लाइक फर्स्ट एड, एंबुलेंस और एटीएम सर्विस एसेट्रा एसेट्रा। तो आप आ आएँ और यहाँ पे घूम के जाएँ। आप अपने रिलेटिव्स के लिए सोविनर्स टाइप से कुछ गिफ्ट आइटम्स भी यहाँ से लेके जा सकते हैं। ये सारे चीज़ बहुत एंटीक और यूनिक है, तो ये बहुत अच्छा लगता है किसी को गिफ्ट वगैरह करने में। मैं बहुत सारे चीज़ लेके गई हूँ यहाँ से और गिफ्ट भी कर चुकी हूँ। यहाँ देखिए, यहाँ पर ये छोटे-छोटे टोकरी और मैट सेल कर रही है। चाहो तो आप इससे सामान रखो या फ्लावर्स रखो, डेकोर की तरह यूज़ करो। ये सारा चीज़ है यहाँ पे। छोटे-छोटे मैट्स भी है, छोटे बड़े हर साइज़ के आपको मैट्स मिल जाएंगे, जो कि सारे चीज़, सारे के सारे चीज़, सारे आइटम्स आपको हैंडीक्राफ्ट मिलेंगे। और यहाँ है आभूषण, मतलब कि आर्टिफिशियल ज्वेलरी, और ये सारे चीज़ है यहाँ पे। बहुत खूबसूरत खूबसूरत आर्टिफिशियल ज्वेलरी है, इयररिंग है, जो कि एकदम एंटिक लग रहा है और बहुत ब्यूटीफुल है।
ଦେଖିଥିଲେ ନେଲେନି କାହିଁକି? ଲାଷ୍ଟ ବେଳକୁ କିଛି ବଳେନି ସବୁ ଛାଏ।
और यहाँ पे आपको कारपेट मिल जाएगा, जो कि हर साइज़ और हर डिज़ाइन और हर कलर के मिल जाएंगे। और साथ में यहाँ पे दरी वगैरह भी रखा हुआ है। और यहाँ पे ये असम का स्टॉल है। यहाँ पे हर एक बहुत सारे स्टेट, हर तो नहीं, बहुत सारे स्टेट का स्टेट का लोग आते हैं और अपना सामान सेल करते हैं। और यहाँ पे संबलपुरी आपको फैब्रिक का, संबलपुरी फैब्रिक का आपको जो चाहो वो मिल जाएगा। साड़ी, सूट पीस, सारे चीज़ यहाँ पे आपको मिल जाएंगे।
और ये है असम का स्टॉल। देखिए यहाँ पे असम का सारे चीज़ आपको साड़ी वगैरह सारा असम के लोग तो जानते होंगे इस फैब्रिक को क्या बोलते हैं, मुझे कुछ ज़्यादा आइडिया नहीं है। तो असम का सारा चीज़ यहाँ पे मिल जाएगा आपको। देखिए कितना ब्यूटीफुल और कितना कलरफुल और कितना अच्छा सिल्क और का साड़ी है। तो इसी तरह ये मेला है जो कि बहुत बड़ा है। ये एक दिन में कवर नहीं होगा, इसीलिए मैं इसे दो पार्ट में कवर करने की कोशिश की हूँ। आई होप आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो बनता है ना, तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब भी करना। ओके, तो अभी मैं थोड़ा और घूमूंगी, थोड़ा क्लिप्स बनाऊंगी, उसके बाद घर जाऊंगी, कुछ खा पी के घर जाऊंगी। तो अब मुझे दे इजाज़त, फिर कल मिलूँगी एक नए ब्लॉग के साथ, एक नए ब्लॉग के साथ नहीं, इसी ब्लॉग के सेकंड पार्ट के साथ। और तब तक के लिए मुझे दे इजाज़त और मुझे दुआओं में याद रखें। ओके, बाय, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।